तो फ्रेंड्स, ये जो आप देख रहे हैं ये है तुलसी का पौधा। तुलसी का पौधा इंडिया में लगभग लगभग सभी के घर होता है और मुझे पता है आपके पास ज़रूरी होगा तुलसी का पौधा। तो फ्रेंड्स, बहुत सारे फ्रेंड्स ये पूछते हैं कि हमारे तुलसी का पौधा सूख जाता है, तो तुलसी को इस तरह सालों भर घना रखने के लिए कुछ छोटी-छोटी बातों का हमें ध्यान देना चाहिए, जो कि इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी। नमस्ते दोस्तों, मैं हूं कविता, Kavita Ki Bagiya YouTube channel में आपका स्वागत है। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड, तुलसी का पौधा हमारे लिए बहुत ही पूजनीय पौधा है। ये पौधा लगभग लगभग सभी के घर में पाया जाता है। इस पौधा को रखने का बहुत ही साइंटिफिक और आध्यात्मिक महत्व है। इस पौधे के होने मात्र से ही हमारे घर में बहुत सारे ऐसे बीमारियां और दोष दूर हो जाते हैं। तो फ्रेंड, तुलसी को रखने का हमारा सबसे अच्छा जगह उसी जगह पे रखिए जहाँ पे सनलाइट आपका सबसे ज़्यादा आता है। तुलसी के पौधे को ऐसी जगह रख आपके घर का जूठन या जूता चप्पल ना पड़े। तो दोस्तों, तुलसी को केयर करने के लिए छोटी-छोटी बातें जो है वो है, जो तुलसी बड़ा होता है तो समय-समय पे उसकी कटिंग करना बहुत ज़रूरी है। कटिंग करने से ही हमारा तुलसी घना होता है और उसमें बहुत सारे ब्रांचेस निकलते हैं, तभी हमारा तुलसी इस तरह से घना दिखता है। तुलसी के जो बीज होते हैं, जब पौधे में बीज आना स्टार्ट हो जाए तो उस बीज को भी हमें कट कर देनी चाहिए और उस बीज को काट के गमले के मिट्टी में ही हमें दबा देनी चाहिए। इससे ऐसा होगा कि ये किसी के पैर उर में नहीं लगेगा और ये डिकम्पोस्ट होके तुलसी के लिए खाद बन जाएगा या फिर इसमें नए पौधे निकल आएंगे। और दोस्तों, जहाँ तक तुलसी में पानी देने की बात है, अगर इसकी मिट्टी सूख गई है तो इसमें आप पानी डाल दें। गर्मियों में आप सुबह और शाम दोनों ही समय पानी डालना जरूरी होता है। सर्दियों में जब मिट्टी ड्राई हो जाए तभी आप उसमें पानी डालें। ज़्यादातर तुलसी के पौधे सर्दियों में ही सूखते हैं, तो सर्दियों में हमें तुलसी की देखभाल जब कड़ाके की ठंडक होती है उस समय हमें तुलसी के पौधे को बालकनी में रख लेनी चाहिए, क्योंकि रात की जो ओस गिरती है उसमें सर्दियों के दिन में वो उसके लिए अच्छा नहीं होता, जिस कारण से तुलसियों के पौधे सर्दियों में सूख जाते हैं। लेकिन हमें इस बात का भी ध्यान देनी चाहिए, सर्दियों में उसे धूप प्रॉपर लगे, इसलिए हमें उसे दिन में धूप में भी निकालना बहुत ज़रूरी है। तुलसी के पौधे में विशेष देखभाल नहीं होती है, ना विशेष तरह की उसमें खाद डाली जाती है। ज़्यादा से ज़्यादा आप तुलसी के पौधों में गोबर का लिक्विड फर्टिलाइज़र डाल सकते हैं। और अगर आपकी बागान की मिट्टी अच्छी है, सिर्फ आप मिट्टी से भी एक अच्छा तुलसी ग्रो कर सकते हैं। तो इस तरह से दोस्तों तुलसी को एकदम से घना और शानदार बना सकते। इस तरह से अगर तुलसी का पौधा आप अपने घर में रखते हैं तो ये साइंटिफिक और आध्यात्मिक दोनों ही रीजन से आपके और आपके घर के लिए अच्छा है। मेरे द्वारा दी गई जानकारी अगर आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। आपके मन में अगर कोई सवाल है तो कमेंट कर दीजिए। और दोस्तों, खेतीबाड़ी और बागवानी से जुड़ी और वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इस वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका धन्यवाद। मिलते हैं एक नए वीडियो में। नमस्कार।